सो, आज की क्लास में हम देखने वाले हैं Chapter 10 Vector Algebra के सारे के सारे फॉर्मूले। इस चैप्टर में कई सारे फॉर्मूले हैं और कई सारे कॉन्सेप्ट हैं जिनको समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। बात करें इस चैप्टर की तो इसको डिटेल में हम पूरा कवर कर चुके हैं, साथ ही इसका One Shot Video भी कवर कर चुके हैं ताकि कम समय में आप बहुत अच्छे तरीके से इस चैप्टर का रिवीजन कर सकें। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसके One Shot की लिंक मैं मेंशन कर दूंगी। सो क्लास को स्टार्ट करेंगे। बाकी हेलो एवरीवन, मैं हूं प्रियंका और आज हम देखने वाले हैं Chapter 10 Vector Algebra के सारे के सारे फॉर्मूले। तो क्लास को शुरू करेंगे। सबसे पहली बात करते हैं स्केलर क्वांटिटीज और वेक्टर क्वांटिटीज। तो स्केलर क्वांटिटीज क्या होती हैं? A quantity that involves only magnitude which is a real number, such quantities are called scalars. तो स्केलर क्वांटिटी ऐसी क्वांटिटी होती है जिनमें सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड इन्वॉल्व होता है और ये एक रियल नंबर होती है, राइट। अब वेक्टर क्वांटिटी की बात करें, a quantity that has magnitude as well as direction is called vector. तो वेक्टर क्वांटिटी क्या होती है? जिसमें मैग्नीट्यूड तो हो ही, साथ में डायरेक्शन भी होनी चाहिए, तभी हम कहेंगे उसको वेक्टर। अब वेक्टर क्वांटिटी जो है इसको समझना थोड़ा सा दिक्कत वाला काम है कि मैग्नीट्यूड क्या चीज है, डायरेक्शन क्या चीज है। तो एग्जांपल से समझेंगे। लेट सपोज इस तरीके से लाइन है। अब ऑब्वियसली लाइन क्या होती है, डायरेक्शन में दोनों तरफ डायरेक्शन में अपनी बढ़ती जाती है। मान लो इसी लाइन को हमने एक डायरेक्शन दे दी इस तरीके से, तो यही लाइन बन गई आपकी डायरेक्टेड लाइन। बट आप इसको अभी भी वेक्टर नहीं कह सकते। क्यों नहीं कह सकते? क्योंकि इसमें मैग्नीट्यूड तो है ही नहीं। तो हम क्या करते हैं, इसी जो लाइन है, इसी लाइन में से ये जो लाइन है, ठीक है, इसकी ये डायरेक्शन है, डायरेक्शन तो ठीक है, इसी में से हम एक लाइन सेगमेंट ले लेते हैं ए पॉइंट से लेके बी पॉइंट तक। सो इस तरीके से आप क्लियर देख पा रहे हैं कि ए से लेके बी तक आपको मिल गया मैग्नीट्यूड। मैग्नीट्यूड एक तरह की लेंथ होती है, right, particular fixed length. So यहां से ए से लेके बी तक की लेंथ अब जो भी होगी, बट कुछ ना कुछ लेंथ होगी और वो फिक्स होगी, ठीक है। सो ए से लेके बी तक की एक लेंथ हो गई और आपको डायरेक्शन दिख ही रही है। इस तरीके से ये जो ए बी है ये मैग्नीट्यूड हो गया और ये डायरेक्शन हो गई, मतलब ए बी वेक्टर अपने को मिल गया। तो इस तरीके से हम इसको कह सकते हैं ए बी मैग्नीट्यूड और इसमें एक डायरेक्शन, तो ये हो गया ए बी वेक्टर जिसमें मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी आपको मिल गई, ठीक है। अब आगे बढ़ेंगे, अब बात करेंगे पोजिशन वेक्टर की। सो, यहाँ पर देखिए ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, ये जेड एक्सिस। यहाँ पर हमने स्पेस में एक कोई पॉइंट, एक मिनट, सो, इस पी पॉइंट का पोजीशन वेक्टर हमको फाइंड करना है ओरिजिन के रिस्पेक्ट में, राइट। तो अगर हम बात करें तो देखिए इस तरीके से ये ओपी वेक्टर आपको मिल जाएगा और यही रहेगा position vector of P with respect to origin. तो ये जो ओपी वेक्टर रहेगा ये रहेगा आपका X I cap Y J cap Z K cap, right. और इसी को हम कहते हैं इसका कंपोनेंट फॉर्म। तो किसी भी वेक्टर का कंपोनेंट फॉर्म हमेशा I cap J cap K cap इस तरीके से फॉर्म में रहेगा, ठीक है। अब सीधी सी बात है, ये जो ओपी वेक्टर है इसको हमने ये आर वेक्टर भी नाम दिया था, तो आप इस तरीके से भी लिख सकते हो ओपी वेक्टर या फिर आर वेक्टर, और ये हो जाएगा X I cap Y J cap Z K cap, right. अब इसके मैग्नीट्यूड की बात होती है तो सीधी सी बात है कि ओ से लेके पी तक की जो भी डिस्टेंस रहेगी वही रहेगा इसका मैग्नीट्यूड।
तो आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं, या फिर इसको आर नाम हमने दिया था। और एक्चुअल जो शो करने का तरीका है मैग्नीट्यूड को वो ये है कि हम किसका मैग्नीट्यूड फाइंड कर रहे हैं, ओपी वेक्टर का। तो जिस भी वेक्टर का मैग्नीट्यूड फाइंड कर रहे हैं उस पर हम लगा देते हैं मॉडुलस, तो ये हो जाएगा ओपी वेक्टर का मैग्नीट्यूड। अब यहाँ पर आप खुद देख रहे हैं x माइनस जीरो का whole square, y minus zero का whole square, z minus zero का होल स्क्वायर, तो सीधी सी बात है ये हो जाएगा x square plus y square plus z square root के अंदर। तो इस तरीके से आप मैग्नीट्यूड फाइंड कर सकते हैं किसी भी वेक्टर का, राइट। सो अब आगे चलेंगे, अब बात करते हैं डायरेक्शन कोसाइंस और डायरेक्शन रेशियोज की। तो डायरेक्शन कोसाइंस की अगर हम बात करें तो डिटेल वीडियो में हमने इनके जो फॉर्मूले हैं उनको पूरा का पूरा डिराइव किया है, बट यहाँ पर हम सिर्फ फॉर्मूलों की बात करेंगे। तो जो डायरेक्शन कोसाइंस होते हैं उनको हम एल, एम और एन से भी शो करते हैं। एल होता है आपका cos alpha, M cos beta, N cos gamma, right. अब जो कॉस अल्फा होता है वो होता है एक्स अपॉन आर. एक्स क्या होता है, यहाँ पर आप कोऑर्डिनेट देख रहे हैं, जो P है जिसका पोजीशन वेक्टर अभी अपन ने देखा, तो इस P की बात करें इसके कोऑर्डिनेट है एक्स वाई जेड, ठीक है। तो ये वाला x और अपॉन आर, आर क्या है आपका अभी आपने देखा ये आर, राइट, यानी ये वाला वेक्टर, तो इसका जो मैग्नीट्यूड है ये, ठीक है। तो इस तरीके से x अपॉन आर, आर अगर इसमें मैग्नीट्यूड आर वेक्टर पे मैग्नीट्यूड अगर लगा है तब भी ये इसी की तरह काम करेगा, ठीक है। तो कॉस अल्फा हो जाएगा x upon r, cos beta y upon r, cos gamma z upon r, right. अब यहीं के यहीं अगर आप देखो तो ये L इंटू आर हो सकता है कि नहीं, आर डिवाइड में या मल्टीप्लाई में एल के चले जाएगा, तो यहाँ से एक्स की वैल्यू आ गई एल आर, वाई की वैल्यू आ गई एम आर, जेड की वैल्यू आ गई एन आर, और इन्हीं को हम कहते हैं हमारे डायरेक्शन रेशियोज। तो direction cosines cos alpha, cos beta, cos gamma, right, और जिनको कि हम एल एम एन से शो करते हैं, ठीक है। और यहीं से हमने हमारे डायरेक्शन रेशियोज भी फाइंड किए जो कि हो गए आपके L R, M R, N R, ये एक्स वाई जेड की वैल्यू। तो ये जो पी पॉइंट था ना जिसके कोऑर्डिनेट थे एक्स वाई जेड, ये मिले अपने को L R, M R, N R, और इन्हीं को हम कहते हैं डायरेक्शन रेशियोज, ठीक है। इसलिए कंफ्यूज नहीं होना। तो डायरेक्शन रेशियोज को ए बी सी से शो करते हैं, यानी जनरल फॉर्म में अपन बात करें तो डायरेक्शन कोसाइंस को एल एम एन से शो करते हैं, right, cos alpha, cos beta, cos gamma से शो करते हैं, और जो डायरेक्शन रेशियोज होते हैं उनको ए बी सी से शो करते हैं। क्लियर, समझ में आ गई बात? सो, इसीलिए ध्यान दें कि अगर आप इस फॉर्म में कभी फॉर्मूला देखें तो उसमें टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। ये जो x है ये ऑब्वियसली एक ही तरह काम कर रहा है, y जो है ये b की तरह काम कर रहा है, z जो है ये c की तरह काम कर रहा है। और अगर r की बात करो तो अभी आपने देखा r की वैल्यू आपने क्या फाइंड करी यहाँ पर, रूट के अंदर x square plus y square plus z square. यहाँ से अगर देखा जाए तो एक्स वाई जेड अपने क्या है, डायरेक्शन कोसाइंस, मतलब ए बी सी। तो ये फॉर्मूला इस तरीके से बन जाता है, राइट। तो डायरेक्शन कोसाइंस जो होते हैं वो एल एम एन से शो करते हैं या cos alpha, cos beta, cos gamma से, और डायरेक्शन रेशियोज होते हैं अपने ए बी सी से अपन शो करते हैं, ठीक है।
बात समझ में आ गई। और इस चीज को हमेशा ध्यान रखना, L square plus M square plus N square equal to क्या होता है, वन। अब बात करेंगे आगे कि multiplication of a vector by a scalar, भाई किसी स्केलर से अगर अपन वेक्टर में मल्टीप्लाई कर देते हैं तो वो क्या होता है, भाई ये अपना क्या है, स्केलर है, ये अपना वेक्टर है, तो लैम्डा ए वेक्टर ये हो जाएगा अपना स्केलर से एक वेक्टर में मल्टीप्लीकेशन, ठीक है। अब यहाँ पर थोड़ा सा ज्योमेट्रिकली भी अपने को शो करके बताया है कि हमने टू से अगर किसी वेक्टर में मल्टीप्लाई किया तो आप देख रहे हैं ये जो वेक्टर है ये अपना वेक्टर ए है, ठीक है। टू से मल्टीप्लाई करोगे तो ऑब्वियसली मैग्नीट्यूड इसका डबल हो जाएगा, तो ये मैग्नीट्यूड डबल हो गया। अब क्योंकि ये पॉजिटिव था तो इसलिए डायरेक्शन में कोई चेंज नहीं आया, वही की वही डायरेक्शन रही। अपन नेगेटिव की बात करते हैं, अगर माइनस टू से आप करते हो तो ऑब्वियसली जो लेंथ है वो तो डबल हो गई, बट क्योंकि माइनस साइन है इसलिए आप देख रहे हैं इसकी डायरेक्शन ए की यहाँ थी, बट जैसे इसमें टू का आपने मल्टीप्लाई किया तो मैग्नीट्यूड तो डबल हो गया, बट डायरेक्शन चेंज हो गई क्योंकि माइनस साइन था, ठीक है। और हमेशा ध्यान रखें कि ये क्या हो रहे हैं, क्या रहेंगे अपने कोलिनियर वेक्टर रहेंगे, राइट। चलिए अब आगे बढ़ेंगे। अब एक चीज का और ध्यान रखो, यूनिट वेक्टर, भाई अगर हमको यहाँ पर देखा जाए लैम्डा ए वेक्टर है, तो अगर ए की डायरेक्शन में अपने को यूनिट वेक्टर फाइंड करना हो तो ए और इस पे लगता है कैप, यूनिट वेक्टर जो भी रहेगा उस पर कैप लगता है, ठीक है। तो ए की डायरेक्शन में हम ए कैप फाइंड करना है तो फॉर्मूला हमेशा ध्यान रखो, जिस भी वेक्टर का यूनिट वेक्टर आप फाइंड करो तो वो होता है वो वेक्टर और उसका अपॉन में मैग्नीट्यूड, सिंपल। कोई भी वेक्टर है, मान लो वेक्टर बी है, इसका आपको यूनिट वेक्टर फाइंड करना है तो यूनिट वेक्टर फाइंड करने के लिए वेक्टर चाहिए अपॉन वेक्टर का मैग्नीट्यूड चाहिए, दैट्स इट, ओके। तो इतनी सिंपल सी बात है। अब बात करेंगे वेक्टर ज्वाइनिंग टू पॉइंट्स। भाई इसका बहुत यूज होता है क्योंकि कई क्वेश्चन में इसकी जरूरत पड़ती पड़ती है कि अगर हमको इस तरीके से दो पॉइंट दे दिए जाएं और इन दोनों पॉइंट को ज्वाइन करने वाली वेक्टर फाइंड करनी हो तो उसके लिए फॉर्मूला ये रहेगा आपका, आपका X two minus X one I cap, Y two minus Y one J cap, Z two minus Z one K cap. इस तरीके से आप दो पॉइंट को ज्वाइन करने वाली वेक्टर फाइंड कर सकते हो। मैग्नीट्यूड कैसे फाइंड करोगे, वही सिंपल है आपका, देखो x two minus x one का whole square, y two minus y one का whole square, z two minus z one का होल स्क्वायर रूट के अंदर, सिंपल, ठीक है। चलिए अब सेक्शन फॉर्मूला की बात करेंगे तो इंटरनली एक्सटर्नली दोनों अलग अलग रहेंगे। अब यहाँ पर एक चीज ध्यान दें कि इस तरीके से आपका पी पॉइंट है और क्यू पॉइंट है, ओपी पी का आपका पोजीशन वेक्टर है, ओ क्यू आपका क्यू का पोजीशन वेक्टर है। अब जो ये आर जो है ना, जिसका पोजीशन वेक्टर ओ आर है, ये आपके इस पी क्यू को पर्टिकुलर किसी रेशियो में अगर डिवाइड कर रहा है M is to N internally, तो फॉर्मूला क्या रहेगा, ये रहेगा किसका, ये जो ओ आर है ना इसके पोजीशन वेक्टर का, क्योंकि यही इनको पर्टिकुलर किसी रेशियो में डिवाइड कर रहा है। So M B plus N A upon M plus N. ध्यान दें कि ये जो ओ पी वेक्टर रहेगा इसको अपन ए लेकर चल रहे हैं, ओ क्यू वेक्टर को अपन वेक्टर बी लेकर चल रहे हैं, बट, बट क्वेश्चन जो रहेगा उसमें ये वेक्टर ए और बी चेंज होंगे, तो इस चीज का ध्यान रखना है। एक्सटर्नल की बात करें तो सेम फॉर्मूला, बस बीच में माइनस लग जाएगा आपका, M B minus N A upon M minus N, ठीक। चलिए अब आगे बढ़ेंगे। अब इसी में एक बात आती है कि पर्टिकुलर किसी रेशियो में डिवाइड कर रहा है, मगर आ, आ, बट अगर बात करें कि मान लो ये जो आर है, ठीक है, ओ आर, ये आपका आर मिड पॉइंट हो गया, If R is the mid point of P Q then कुछ नहीं, vector A plus vector B upon two, simple, ठीक। चलिए अब बात करेंगे प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर। अगर दो वेक्टर के प्रोडक्ट की बात करी जाए तो यहाँ पर दो तरह से प्रोडक्ट होगा, स्केलर प्रोडक्ट जिसको हम कहते हैं, ध्यान देना है डॉट प्रोडक्ट, वेक्टर प्रोडक्ट जिसको हम कहेंगे क्रॉस प्रोडक्ट। सबसे पहले डॉट प्रोडक्ट की बात करेंगे, सीधा फॉर्मूला होता है A dot B equal to A का मैग्नीट्यूड बी का मैग्नीट्यूड कॉस थीटा, ठीक है। अब यहाँ पर वही कहानी लिखी हुई है कि अगर मान लो ए जीरो हो गया तो ऑब्वियसली ये पूरा जीरो हो जाएगा, बी जीरो हो गया तब भी ये पूरा जीरो हो जाएगा, ठीक है। और एक चीज और कि अगर ए भी जीरो नहीं है बी भी जीरो नहीं है तो डिपेंड किस पे करेगा जीरो होना, कॉस पे। और कॉस जीरो कब होता है, जब वो 90 डिग्री पर रहे, ठीक है। तो आगे देखेंगे उसको। चलो, सो इस फॉर्मूले का ध्यान रखना है आपको कि अगर दो वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट फाइंड करना हो तो वेक्टर ए का मैग्नीट्यूड बी का मैग्नीट्यूड कॉस थीटा, ठीक है। चलिए अब कुछ ऑब्जर्वेशन है, इन ऑब्जर्वेशन में कुछ फॉर्मूले इंक्लूड है इसलिए हम इनको देख रहे हैं। पहली चीज हमेशा ध्यान रखो कि ए डॉट बी, जब भी आप दो वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट फाइंड करोगे तो हमेशा वो एक रियल नंबर ही होना चाहिए। चलिए अब बात करेंगे कि अगर ए और बी दो नॉन जीरो वेक्टर है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि डॉट प्रोडक्ट का जीरो होना ए पर भी डिपेंड करेगा, बी पर भी डिपेंड करेगा और कॉस थीटा पर भी डिपेंड करेगा। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कॉस थीटा कब जीरो होता है, जब वो उसका थीटा 90 डिग्री होता है, और 90 मतलब ऑब्वियसली दोनों वेक्टर परपेंडिकुलर हैं, ठीक है। तो यहाँ से कंडीशन निकल कर आती है और इस कंडीशन का यूज होता है कि ए डॉट बी कब जीरो हो सकता है, जब दोनों अपने वेक्टर्स परपेंडिकुलर हों। तो कई बार क्वेश्चन आएगा कि show that vector A and vector B perpendicular, तो दोनों को परपेंडिकुलर कैसे शो करोगे? दोनों को परपेंडिकुलर ऐसे शो करोगे कि दोनों का डॉट प्रोडक्ट अगर आपने जीरो शो कर दिया मतलब दोनों परपेंडिकुलर हैं। तो यहां से ये कंडीशन निकल कर आती है, राइट, ठीक है। चलिए अब इस चीज का हमेशा ध्यान रखो डॉट प्रोडक्ट में कि अगर I dot I, J dot J, K dot K यानी सेम टाइप के हैं तो वन मिलेगा, अगर अलग अलग है डॉट प्रोडक्ट में तो जीरो मिलेगा, ठीक है। और एक चीज और कि अगर थीटा जीरो होता है तो A dot equal to vector A का मैग्नीट्यूड का स्क्वायर, ठीक है। अब इस फॉर्मूले का भी काफी जगह यूज होता है। कई बार अगर अपने आप अपने को क्या करना हो, दो वेक्टर के बीच का एंगल फाइंड करना हो, थीटा फाइंड करना हो, तो इस फॉर्मूले का यूज करके आप फाइंड करते हैं। अब ये फॉर्मूला आया कहाँ से, ये यहीं डॉट प्रोडक्ट से ही आया, कहीं से नहीं आया। ये जो फॉर्मूला है अपना इसी से आया है, ठीक है, क्लियर। चलो अब आगे बढ़ेंगे, अब बात करते हैं projection of a vector on a line, ठीक है, किसी वेक्टर का प्रोजेक्शन किसी लाइन पर। सो यहाँ पर देखिए ये वेक्टर अपना वेक्टर ए बी, इसका प्रोजेक्शन, तो ये जो ए सी है ये इसका प्रोजेक्शन रहेगा, ठीक है, क्लियर। अब अगर इसमें ये डायरेक्शन दे दी तो ये प्रोजेक्शन वेक्टर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर वही है कि प्रोजेक्शन वेक्टर को शो करेंगे तो ऑब्वियसली या तो पी वेक्टर से या फिर ए सी वेक्टर से, ये अपने को दिख ही रहा है, ठीक है। इसकी लेंथ क्या होगी भाई, ए से लेके सी तक की डिस्टेंस, ठीक। तो वही है कि लेंथ ऑफ ए सी, जिसको हम कहेंगे मैग्नीट्यूड ऑफ ए सी, फॉर्मूला होता है ए बी वेक्टर का मैग्नीट्यूड कॉस थीटा, ठीक। चलिए मेन फॉर्मूले की बात आती है तो मेन फॉर्मूला अपना ये है कि अगर किसी वेक्टर का मैग्नीट्यूड सॉरी अगर किसी वेक्टर का प्रोजेक्शन फाइंड करना हो तो कैसे करोगे। तो हमेशा ध्यान रखो कि प्रोजेक्शन फाइंड कर रहे हैं वेक्टर ए का, किसका फाइंड कर रहे हैं, ए का, तो ए वेक्टर, किस पर फाइंड कर रहे हैं? वेक्टर बी पर, तो बी का यूनिट वेक्टर, इस चीज का ध्यान रखना, बस ये ऑर्डर गड़बड़ नहीं होना चाहिए। तो वेक्टर ए का प्रोजेक्शन किस पर? ऑन वेक्टर बी पर, तो जिस पर भी फाइंड कर रहे हैं उसका यूनिट वेक्टर, बस। अब यूनिट वेक्टर का फॉर्मूला अभी मैंने आपको बताया था कि जो भी वेक्टर का यूनिट वेक्टर है वो वेक्टर अपॉन उसका मैग्नीट्यूड, इतना सिंपल, ठीक। चलिए अब ये तो अपनी कॉशी स्वार्ट्ज इनइक्वालिटी होती है, इसको ध्यान रखना है अपने को, और ट्राइंगल इनइक्वालिटी होती है, इसका ध्यान रखना है। अब ये जो ट्राइंगल इनइक्वालिटी होती है ना, इससे अपने को एक रिजल्ट मिलता है। वो रिजल्ट किस चीज का मिलता है कि अगर अपने को तीन पॉइंट दिए जाएं और अपने को बोला जाए कि शो करो कोलिनियर है, तो यहीं से निकल के आता है। क्योंकि देखो ये ट्राइंगल इनइक्वालिटी है, अगर इसका इक्वल वाला पार्ट अपन उठा लें तो यहाँ से अपने को मिलता है ए सी वेक्टर का magnitude equal to A B vector का मैग्नीट्यूड प्लस बी सी वेक्टर का मैग्नीट्यूड। अगर आपने ये शो कर दिया, मतलब कि ये जो तीन पॉइंट हैं ये ऑब्वियसली कोलिनियर होने वाले हैं, बस सिंपल, ठीक है। चलिए तो ये एक फॉर्मूले की तरह ही काम करता है अपने अपने लिए, है ना। अब बात करेंगे क्रॉस प्रोडक्ट की। डॉट प्रोडक्ट आपने समझ लिया, अब किसकी बात करेंगे? क्रॉस प्रोडक्ट की। तो जैसे डॉट प्रोडक्ट के लिए फॉर्मूला है वैसे ही क्रॉस प्रोडक्ट के लिए फॉर्मूला है कि A cross B equal to vector A का मैग्नीट्यूड बी का magnitude sine theta n cap. अब ये जो एन कैप है ये क्या है? तो एन कैप जो है ये वेक्टर ए और वेक्टर बी पर परपेंडिकुलर जो वेक्टर होता है उसी का यूनिट वेक्टर है, ठीक है। समझ में आ गई बात। तो राइट हैंड थंब रूल जो है वो काम करता है। डिटेल वीडियो में अपन ने सारी चीज अच्छे से समझी थी। अब बी क्रॉस ए अगर बात करें तो बी क्रॉस ए में क्या रहेगा भाई? सीधी सी बात है कि यहाँ पर इस डायरेक्शन के अपोजिट में आपका जो परपेंडिकुलर वेक्टर है वो फाइंड करेंगे, तो ऑब्वियसली डायरेक्शन चेंज हुई, मतलब माइनस साइन लग जाएगा, सिंपल। तो माइनस वेक्टर बी का मैग्नीट्यूड ए का magnitude sine theta n cap, okay. और ऑब्वियसली ध्यान रखना कि कभी भी क्रॉस प्रोडक्ट कम्यूटेटिव नहीं होता, ठीक। चलिए अब बात करेंगे कि सीधी सी बात है कि वेक्टर ए और वेक्टर बी में से कोई भी अगर एक जीरो हो गया तो ऑब्वियसली ये पूरा जीरो हो ही जाना है, ठीक है, क्योंकि थीटा डिफाइन ही नहीं होगा, या फिर साइन थीटा पर डिपेंड करता है। तो यहाँ पर वही लिखा हुआ है पहली लाइन में कि इफ ईदर ए जीरो और B zero then theta is not defined और A cross B equal to zero. और दूसरी चीज क्या हो सकती है कि साइन थीटा जीरो हो जाए, और साइन थीटा जीरो कब होगा? या तो वो जीरो पर होगा या पाई पर होगा, जिसको हम कह सकते हैं एन पाई। इस कंडीशन में क्या होगा कि हमेशा ए और बी या तो पैरेलल रहेंगे या कोलिनियर रहेंगे। तो जैसा डॉट प्रोडक्ट में अपन ने देखा था कि ए डॉट बी जीरो कब होता है, जब ए और बी परपेंडिकुलर हो, राइट। अब ए क्रॉस बी आपका जीरो कब हो सकता है, या तो ए जीरो हो या बी जीरो हो या फिर साइन थीटा जीरो हो, ठीक है। सो यहाँ पर वही है कि साइन थीटा जीरो कब होगा, जब जीरो रहेगा या फिर वो पाई रहेगा theta, right. So theta equal to n pi. इसका मतलब क्या हो जाएगा कि ए और बी मस्ट बी पैरेलल और कोलिनियर। इससे ये दो कंडीशन अपनी निकल कर आती हैं। अब अपन आगे चलेंगे तो इस चीज का ध्यान रखो कि थीटा अगर पाई बाई टू है तो सीधी सी बात है साइन नाइनटी वन हो जाएगा, तो ये रिजल्ट मिल जाएगा। अब जिस तरह से डॉट प्रोडक्ट में I dot I J dot J K dot K अपने को वन मिला, यहाँ पर I cross I J cross J K cross K zero, ठीक है। और एक ऑर्डर में अगर अपन चलते हैं, जिस तरीके से आई जे और के की बात करें तो आई टू जे जा रहे हैं, तो के मिल जाएगा, जे टू के जा रहे हैं तो आई मिल जाएगा, के टू आई जा रहे हैं तो जे मिल जाएगा। बट अगर ऑर्डर चेंज होता है तो यहाँ पर नेगेटिव साइन लगता है, ठीक है, क्लियर। अब आगे बढ़ेंगे। अब यहाँ पर इस फॉर्मूले से भी अपन दो वेक्टर के बीच का एंगल फाइंड कर सकते हैं, और जैसा कि मैंने आपको बताया कि कभी भी जो क्रॉस प्रोडक्ट होता है वो इस तरीके से कम्यूटेटिव नहीं हो सकता। आगे बात करेंगे तो इस फॉर्मूले का भी ध्यान रखें, कई बार ये फॉर्मूला जो है ये यूज में आ जाता है कि अगर अपने पास इस तरीके से कोई ट्राइंगल है, ठीक है, और ट्राइंगल में आपकी ये वाली साइड और ये वाली साइड देखें तो ये एडजेसेंट साइड है, और अगर इन दोनों एडजेसेंट साइड को कोई वेक्टर अगर शो कर रही है, ठीक है, ये वेक्टर ए हो गई, ये वेक्टर बी हो गई, तो आप इसका एरिया फाइंड कर सकते हैं इस फॉर्मूले से, one upon two magnitude of vector A cross vector B. जो दो वेक्टर एडजेसेंट साइड को शो कर रही हैं उनका क्रॉस प्रोडक्ट का मैग्नीट्यूड अपॉन टू, ठीक है। सेम यहाँ पर पैरेललोग्राम की कहानी है कि अगर पैरेललोग्राम की दो एडजेसेंट साइड को कोई दो वेक्टर शो कर रही हैं तो magnitude of A cross B से आप उस पैरेललोग्राम का एरिया भी फाइंड कर सकते हैं। अब बढ़ेंगे आगे। अब यहाँ पर कुछ पॉइंट्स हैं, किस बारे में ये पॉइंट्स हैं, ये हैं किसके बारे में, आपके कंपोनेंट फॉर्म के बारे में। कंपोनेंट फॉर्म क्या होता है देखो जरा, ये इस तरीके का फॉर्म होता है जिसमें A I cap plus B J cap plus C K cap, इस तरीके का फॉर्म अपना कंपोनेंट फॉर्म होता है। अब अगर कंपोनेंट फॉर्म में आपको वेक्टर दिए हो तो उनको ऐड कैसे करोगे, सब्ट्रैक्ट कैसे करोगे, मल्टीप्लाई कैसे करोगे। मल्टीप्लाई में भी दो तरह से प्रोडक्ट होंगे आपके, स्केलर प्रोडक्ट और वेक्टर प्रोडक्ट, तो वो सारी चीजें हम देखने वाले हैं। तो इसको फटाफट से खत्म करते हैं। देखिए अगर वेक्टर ए और वेक्टर बी दिए हुए हैं अपने को, दोनों कंपोनेंट फॉर्म में दिए हुए हैं, तो प्लस कैसे करोगे आप भाई, A one B one I cap plus A two B two J cap plus A three B three K cap, इतना सिंपल है ये, ये रहा, ठीक। सब्ट्रैक्ट करना वो भी कैसे करोगे, A one minus B one I cap, A two minus B two J cap, A three minus B three K cap, ठीक है। अब दो वेक्टर इक्वल कब हो सकते हैं, जब उनके करस्पॉन्डिंग कोफिशिएंट आई जे के के जो करस्पॉन्डिंग कोफिशिएंट है वो इक्वल हो, मतलब ए वन बी वन के इक्वल हो, ए टू बी टू के इक्वल हो, ए थ्री बी थ्री के इक्वल हो, तभी जाके दो वेक्टर इक्वल हो सकते हैं। अब अगर किसी वेक्टर में, ठीक है, हमको किसी स्केलर से मल्टीप्लाई करना हो तो देखो अगर इस तरह से वेक्टर दिया हुआ है तो आप लेमडा का मल्टीप्लाई करके लेमडा है, लेकिन कंपोनेंट फॉर्म में इस तरीके से आई जे के वाले फॉर्म में तो अलग अलग कर तो कुछ नहीं, lambda A one I cap, lambda A two J cap, lambda A three K cap, simple. अब आगे बढ़ेंगे अगले पॉइंट पे कि if vectors A and B are given to component form this and this, then two vectors are collinear if and only if. अब देखो अगर इस फॉर्म में अपने को, यानी कि भाई कंपोनेंट फॉर्म की अपन बात कर रहे हैं, इस फॉर्म में अपने को दो वेक्टर दिए हों तो वो कोलिनियर हो सकते हैं किस कंडीशन में, जब ये कंडीशन सेटिस्फाई हो, ठीक है। तो ये भी फॉर्मूले की तरह ही काम करेगा। आगे बढ़ेंगे अगले पॉइंट पे कि अगर हमारे पास ये दोनों वेक्टर कंपोनेंट फॉर्म में हो तो इनका डॉट प्रोडक्ट कैसे फाइंड करोगे। देखो अपन ने प्लस करना सीख लिया कंपोनेंट फॉर्म में, माइनस करना सीख लिया, किसी स्केलर से मल्टीप्लाई करना सीख लिया, लेकिन अगर डॉट प्रोडक्ट करना हो तो कैसे करोगे, कुछ नहीं, A one dot B one, I cap dot I cap one होता है, A two dot B two, J cap dot J cap one होता है, है ना, और A three dot B three. तो वही फॉर्मूला है, A dot B equal to A one B one plus A two B two plus A three B three. अब अपन बात करेंगे क्रॉस प्रोडक्ट की। तो क्रॉस प्रोडक्ट के लिए थोड़ा अलग अलग फॉर्मूला काम करता है कि जैसे इस तरीके से अपने को कंपोनेंट फॉर्म में ही दिया हुआ है दो वेक्टर, तो इनका क्रॉस प्रोडक्ट इस तरीके से फाइंड करते हैं कि पहली रो में I cap J cap K cap, दूसरी रो में जो भी अपना पहला वेक्टर यहाँ रहेगा उसके कॉफिशिएंट, और तीसरी रो में दूसरी जो वेक्टर रहेगी उसके कॉफिशिएंट। तो यहाँ पर आपने देखा A one A two A three, B one B two B three, और इसको सॉल्व कर लेना है अलोंग रो वन। तो सॉल्व करेंगे तो ऑब्वियसली ये आपको मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप क्रॉस प्रोडक्ट फाइंड कर सकते हैं इन कंपोनेंट फॉर्म, ठीक है। तो इस तरीके से इस चैप्टर के फॉर्मूले होते हैं खत्म। और आई होप कि सारे फॉर्मूले आपको क्लियर तरीके से समझ में आ गए हों, क्योंकि इसमें कई सारे फॉर्मूले हैं। सिस्टमेटिक अगर फॉर्मूले हमारे पास हों तो वही चैप्टर बहुत ही आसान हो जाता है हमारे लिए, ठीक है। सो आई होप कि वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो लाइक जरूर करिए, शेयर जरूर करिए, और सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो इसी तरह के और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। तो आने वाले टाइम में प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी हम करने वाले हैं, तो साथ में बने रहिएगा। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू।